किसी भी शादी party function में मुझे जाना होता है तो 30 मिनट्स पहले ही मैं किचन के इंग्रेडिएंट से एक bleach cream बनाती हूँ, चेहरे पर अप्लाई करती हूँ। 30 मिनट्स में ही अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं। 20 Facial इतना स्किन ग्लो करने लगता है। और स्किन टाइप पर ये सूट करता है, आप भी कर सकते हैं। इसे किस प्रकार से बनाना है वो तो हम देखेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि pigmentation के दाग मिटाने के लिए, आई डार्क सर्कल मिटाने के लिए एक आयुर्वेदिक दवाई हम देखेंगे जो आपका स्किन ग्लो बढ़ाने में, टैनिंग को मिटाने में भी हेल्प करेगी। लास्ट में ये आयुर्वेदिक दवाई मैं आपको बताऊंगी, इसे किस प्रकार से कितने दिन तक लेना है वो भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये अमेजिंग bleach cream बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक आलू लेना है, उसका पील हटा देना है, इसे क्लीन कर लेना है और ग्रेटर की मदद से इसे ग्रेट कर लेना है। छलनी की मदद से इसमें से रस को अलग निकाल देना है। ये आलू का रस हमें साइड में रख देना है। सेकेंड इंग्रेडिएंट हमें लेना है एक टमाटर, इसे भी ग्रेट कर लेना है और छलनी की मदद से इसका भी रस अलग निकाल देना है। आलू और टमाटर दोनों का रस हमें साइड में रख देना है। दूसरा एक बोल लेना है और उसमें हमें दो स्पून Multani mitti ऐड कर देनी है। Multani mitti में हमें आलू और टमाटर का रस जैसे भी इसकी पेस्ट बनती है उतना हमें उसके अकॉर्डिंग ऐड कर देना है। इसकी पेस्ट बन जाती है। नेक्स्ट हमें इसमें थोड़ा सा lemon juice ऐड करना है। अगर आपकी Sensitive skin है तो इससे आपको इरिटेशन हो सक हो सकता है, तो आप थोड़ा सा रोज़ वाटर इसमें ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से फेंट लेना है और दो मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे। ये bleach cream बनाते हुए हमने जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं वो हमारे स्किन पर कैसे वर्क करते हैं वो हम आगे देखेंगे। अप्लाई करने से पहले हमारी स्किन बिल्कुल रेडी होनी चाहिए, मतलब क्लीन होनी चाहिए। तो कोई भी चीज़ हम जब भी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो उससे पहले स्किन का प्रिपरेशन होना ज़रूरी होता है और उसके लिए हमें करना है फेस वॉश। जैसे कि आपने पहले भी video में देखा होगा कि मैं bio:cule का Ever Glow Radiance Face Wash use कर रही हूँ और इसके मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। इसमें विटामिन सी, अर्ब्यूटिन और ए एच ए है जो ककाडू प्लम, बेयरबेरी और शुगर केन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये डेड स्किन सेल्स को एक्सफोलिएट करता है और नेचुरल ग्लो देने में हेल्प करता है। ये मेलानिन प्रोडक्शन को कम करके डार्क स्पॉट और हाइपर pigmentation को कम करता है। एक रेडिएंट और ग्लोइंग कॉम्प्लेक्शन देता है। इससे आपकी स्किन ग्लोइंग और हाइड्रेटेड लगेगी, ग्लोइंग और डिवी लगेगी। हर स्किन टाइप पर ये सूट करता है। गर्मी में हीट की वजह से डार्क स्पॉट और pigmentation की प्रॉब्लम भी बढ़ती है, लेकिन इससे बचने के लिए मैं रेडियंस फेस वॉश के साथ bio:cule Spotless Serum भी यूज़ कर रही हूँ। ये अर्ब्यूटिन, फाइटोल और विटामिन सी का पावरफुल ब्लेंड है। इसे बियरबेरी, बिडेंस पाइलोसा और ककाडू प्लम से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। इसका texture non stick light gel है जो परफेक्ट फील होता है। ये डार्क स्पॉट और हाइपर pigmentation को रिड्यूस करता है, आपकी स्किन को इवन टोन देता है। बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको फेस वॉश और सीरम को दिन में मॉर्निंग एंड नाइट में दो टाइम यूज करना है। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन की लिंक से कर सकते हैं। Bleach cream बनाने के लिए हमने आलू का यूज़ किया है। आलू में नेचुरल Skin lightening प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। इसके साथ ही इसमें ढेर सारे ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं, स्टार्च होता है जो स्किन को टाइट बनाता है और ब्राइट बनाने में हेल्प करता है।
ये हमारे चेहरे पर जो भी डार्क स्पॉट होते हैं उसे रिड्यूस करने का काम करता है और ये स्किन टोन को इवन करता है। आलू हमारे स्किन को सॉफ्ट और मुलायम भी बनाता है। इसके साथ ही एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें पाई जाती है, जो हमारे स्किन पर जो भी रिंकल्स होते हैं, फाइन लाइंस होते हैं, उसे मिटाने में भी हेल्प करता है। सेकेंड इंग्रेडिएंट हमने इसमें Tomato यूज़ किया है। Tomato में ढेर सारा ऐसा लाइकोपिन तत्व पाया जाता है, जो ये एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो हमारे स्किन को प्रोटेक्ट करता है, सन डैमेज से भी ये बचाता है। यह हमारे स्किन को सॉफ्ट और मुलायम बनाता है। इसमें ढेर सारे ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्किन पर जो रिंकल्स आते हैं या फिर डार्क स्पॉट आते हैं उसे मिटाने में और हमारे जो ओपन पोर्स होते हैं उसे मिनिमाइज करने में भी हेल्प करता है। नेक्स्ट हमने Multani mitti का यूज़ किया है। ये एक प्रकार का नेचुरल क्ले है। इसे हम जैसे भी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो हमारे स्किन पोर्स में जो भी धूल मिट्टी के कण रोज़ के रोज़ जमने लगते हैं उसे खींच के बाहर निकालती है। एक्स्ट्रा ऑयल जो होता है उसे भी खींच के निकाल लेती है और ये हमारे स्किन पर कभी भी पिंपल्स, रिंकल्स, एक्ने नहीं आने देती। ये हमारे स्किन को टाइट बनाती है। नेक्स्ट हमने इसमें थोड़ा सा lemon juice ऐड किया है। Lemon juice में ढेर सारा विटामिन सी पाया जाता है जो स्किन को तुरंत ग्लो देने में हेल्प करता है। ये एक एस्ट्रोजन का काम करता है, स्किन को टाइट बनाता है। ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये हमारा bleach cream बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे हमें अप्लाई करना है तो उसके पहले हमने स्किन को क्लीन किया है। अब हम इसे स्किन पर अप्लाई करेंगे। पूरे फेस पर इसे लगा लेना है और 30 मिनट्स तक इसे नेचुरल ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। तब तक आप आराम कर लें। ये नेचुरल ड्राई होता है तो ये अपना अच्छे से वर्क करता है। ये जैसे भी ड्राई होगा उसके बाद 30 मिनट्स के बाद आप इसे क्लीन करोगे तो आपकी स्किन नेचुरल ग्लो करने लगती है, काफ़ी ब्राइट दिखने लगती है, काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम लगने लगती है। ये जो ब्लीच घर में ही हमने बनाया है ये ऑल स्किन टाइप पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये bleach cream हमने घर में ही बनाया है। केमिकल फ्री होने के कारण ये बिल्कुल अमेजिंग रिजल्ट देती है। हमारी स्किन काफ़ी ग्लो करने लगती है। आप इसे गर्दन पर, नेक पर, आपके हाथों में, पैरों में, पूरी बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स के बाद इसे जब भी आप वॉश करोगे तो अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। आप ये bleach cream बनाते हो तो इसे स्टोर करके नहीं रखना है। जिस दिन आपको ये लगाना है उसी दिन बनाना है और तुरंत अप्लाई कर लेना है। आप अगर इसे बनाकर फ्रिज में रख देते हैं और काफ़ी दिनों के बाद अगर स्किन पर अप्लाई करेंगे तो इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसलिए इसे फ्रेश ही बनाना है, फ्रेश ही अप्लाई करना है। bleach cream हमने फेस पर अप्लाई किया और उसके थर्टी मिनट में ही हमें अमेजिंग रिजल्ट मिले। ऊपर से तो स्किन ग्लो हमने बढ़ा लिया है, लेकिन स्किन को अंदर से रिपेयर करना भी ज़रूरी होता है। हमारे स्किन रिलेटेड जो भी इश्यूज़ होते हैं उसे हटाने में ये ज़बरदस्त वर्क करता है। ये आयुर्वेदिक दवाई है जो आयुर्वेदिक शॉप पर ही मिलता है और इसका नाम है मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर में ढेर सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके pigmentation के दाग हो या फिर पिंपल्स के बाद जो दाग छूट जाते हैं उसे मिटाने में, आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल आते हैं उसे मिटाने के लिए, टैनिंग को हटाने में और स्किन को टाइट और ब्राइट बनाने में इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलते हैं।
इसे लेने का सबसे पहले तरीका देख लेते हैं और ये कौन कौन सी चीज़ों में आपको हेल्प करेगी वो भी देखेंगे। इसे हमें आधा स्पून मुलेठी पाउडर लेना है और एक गिलास पानी में आपको इसे घोल लेना है। एवरी एवरी डे आप नाइट में या फिर मॉर्निंग में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। दिन भर में एक टाइम आपको इसे पीना है, आधा स्पून ही लेना है, ज़्यादा नहीं। ये आप रेगुलर वन मंथ तक यूज़ करना है तो ये आपके स्किन रिलेटेड जो भी इश्यूज़ होते हैं उसे जड़ से मिटाने में हेल्प करता है। ये जो मुलेठी पाउडर होता है इसमें एक नाम का एसिड पाया जाता है जो हमारे स्किन के रिलेटेड जो भी इश्यूज़ होते हैं, स्किन इन्फेक्शन होता है या फिर बार बार आपको एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम आती है उसे मिटाने में, और आपको ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की अगर प्रॉब्लम है तो उसे भी जड़ से ख़त्म करने में इसके ज़बरदस्त रिजल्ट मिलते हैं। आपकी स्किन अगर ज़्यादा प्रमाण में ड्राई है तो आप इसका पैक बनाकर भी स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। ये हमारी स्किन को नेचुरल मॉइस्चराइज करती है। इसके साथ ही अगर आपको जो दाग है, पिगमेंटेशन के दाग अगर आते हैं तो वहाँ पर भी ये मुलेठी पाउडर का पानी में पेस्ट बना ले और वो आपके दाग पर लगाते हैं, उस उतने ही एरिया में अगर आप इसे लगा लेते हैं या फिर आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल होते हैं वहाँ पर भी अगर आप इसे अप्लाई कर लेते हैं तो ये आपके दाग मिटाने में ज़बरदस्त वर्क करता है। स्किन के लिए और एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप जैसे भी पूरे दिन भर में खाना खाते हो तो उसके बाद एक गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पिए। ये जो गुनगुना पानी होता है वो हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करता है। रात में सोने से पहले भी एक गिलास गुनगुना पानी पीकर ही सोना है, वो हमारी बॉडी को अंदर से डिटॉक्स करती है। नेक्स्ट टिप, रात में सोने से पहले थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या फिर जो भी मॉइस्चराइजर आप डे नाइट क्रीम जो भी यूज़ करते हो उसे थोड़ा सा लेना है, पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लेना है और हल्के हल्के राउंड मसाज देना है, तो इससे भी आपको अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं। आपके फेस का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और स्किन ग्लो करने लगती है। तो फ्रेंड्स, आपको भी शादी party function में जाना है तो उससे हाफ आवर पहले ये bleach cream आप अप्लाई करते हैं तो इसके अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेंगे। उसके साथ ही ये मुलेठी पाउडर वन मंथ तक कंटिन्यू करते हैं और आपके स्किन रिलेटेड सारे इश्यूज जड़ से कम होते हैं। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है।